हे गुड मॉर्निंग। तो देखिए technicalPariwar में आपका स्वागत है, ये बोलने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि जो आप किस तरीके से काइनमास्टर डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसा एक पेज है यहाँ पर जिसमें आप टाइटल रीड कर सकते हैं कि हाउ टू मतलब download KineMaster pro mod APK, ताकि आप वहाँ पर अच्छे से वीडियो एडिट कर पाएँ। तो यहाँ पर सिंपली अभी आपको मैं जैसे नीचे स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पर ये आर्टिकल हमारा पूरा का पूरा मिलेगा। यहाँ पर आपको एक बटन दिख रहा होगा, आ, नहीं दिख रहा तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो बटन है आपको यहाँ पर मैं इन सर्किल करके दिखा रहा हूँ, इस बटन पर आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा और वहाँ से ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। बट मैं चाहता हूँ कि मोड एप्लीकेशन जहाँ पर सारे के सारे फीचर्स हो, तो मुझे क्या करना है, थोड़ा नीचे और आना है और यहाँ पर एक बटन दिखेगा बड़ा सा, बट ये रेड कलर का नहीं है, अब की बार यहाँ पर ट्रांसपेरेंट सा है ये वाला बटन, यहाँ पर आपको सीधा सा क्लिक करना है। और यहाँ पर बोला जा रहा है कि नीचे आप पढ़ेंगे तो अननोन सोर्स वाली परमिशन आपको पहले से दी हुई होनी चाहिए या नहीं दी हुई है तो आप दे देना, उसके बाद में ही ये ऐप डाउनलोड होने के बाद में इंस्टॉल कर पाओगे। अननोन सोर्स वाली परमिशन है वो आपको देनी ही देनी पड़ेगी यदि आप प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड नहीं करते हो। तो इस तरीके से अगर आप किसी की भी प्रेजेंटेशन आप लाइव रिकॉर्डिंग देंगे या फिर आप टेक वीडियो बनाते हैं, एजुकेशनल video बनाते हैं या फिर कैसी भी video banate हैं, अगर इस तरीके से आप draw करके स्क्रीन पर कोई भी आप अपनी प्रेजेंटेशन देंगे तो आप अच्छे से आपकी प्रेजेंटेशन जाएगी, सामने वाले को समझ में आएगी। तो चलिए ये सब कैसे करते हैं, स्क्रीन पर लाइव रिकॉर्डिंग करते समय ही हम किस तरीके से आ, स्क्रीन पर draw draw कर सकते हैं। तो चलिए इसके लिए आपको एक ऐप का इस्तेमाल करना पड़ता है जिसका नाम है drawonscreen. बहुत ही सिंपल ऐप है, इसको जस्ट डाउनलोड कर लेना है और जैसे ही आप ओपन करोगे कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। और यहाँ पर जैसे ओपन करने के बाद में स्टार्ट बटन पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से एक जैसे ये पेंसिल आ रही है ना मेरे पास, उस तरीके से पेंसिल आएगी। इसे कहीं पर भी आप रख सकते हो, ये जब तक रहेगा जब तक आप ये मतलब चालू रखोगे ड्राइंग वाला। जैसे आप इस पेंसिल पर क्लिक करोगे इस तरीके से ऑप्शन खुल जाएंगे। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हैं, यहाँ पर जो नीचे नीचे वाला जो ऑप्शन है, ये वाला जो ऑप्शन है एग्जिट वाला ऑप्शन है, मतलब इससे आप एग्जिट हो सकते हो, यहाँ पर मतलब एग्जिट हो सकते हो, नो प्रॉब्लम। एंड यहाँ पर फर्स्ट वाला देखोगे, यहाँ पर ये वाला, यहाँ से आप कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। कलर मतलब ब्लू, येलो, रेड वगैरह, जैसे मैंने येलो किया। एंड फिर मैं जैसे ही यहाँ पर येलो कर लिया, अब मैं स्क्रीन पर येलो ड्रॉ कर सकता हूँ। और यहाँ पर एक बुर्श का सिंबल है, इससे क्या कर सकते हो, इस बुर्श वाले सिंबल पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपने जो आपने ड्रॉ कर रहे हो उसका जो पिक्सल साइज़ है, मतलब कितना मोटा होना चाहिए आपका ड्रॉवर, मतलब जो चलता है ना स्क्रीन पर ड्रॉ होता है वो कितना मोटा होना चाहिए। एंड यहाँ पर जो ये एक बटन है जो कि इरेजर वाला है, अगर इरेजर पर क्लिक करोगे तो आपका ड्रॉवर डीएक्टिव हो जाएगा और इरेजर चालू हो जाएगा। और फिर से आप ड्रॉवर पर क्लिक करोगे तो ड्रॉवर चालू हो जाएगा, इरेजर डीएक्टिव हो जाएगा। यहाँ पर अंडू का बटन है एक नीचे आप देख सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो भी आपने ड्रॉ किया है उसको अंडू कर सकते हो एक एक करके। और यहाँ पर उससे नीचे डिलीट का बटन है, इस डिलीट वाले बटन से आप क्लिक करके सारा का सारा क्लियर कर सकते हैं जो भी स्क्रीन पर ड्रॉ किया हुआ है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं एक आई का बटन है। आई वाले बटन को अगर आप इस तरीके से रखते हो ग्रीन में तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। अगर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर और रेड कर दोगे इसे क्लिक करके तो आपकी स्क्रीन पर ड्रॉ नहीं होगा, आपकी स्क्रीन टच काम करने लग जाएगी। मतलब कोई भी स्क्रीन पर जो बटन्स हैं उनको टच कर सकते हो और उनको क्लिक कर सकते हो, अब स्क्रीन पर ड्रॉ नहीं होगा। अगर आप फिर से कहीं पर, जैसे मान लीजिए मैं नीचे जाकर यहाँ पर ड्रॉ करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं इस तरीके से जैसे मैं कर रहा हूँ। और जैसे आप ड्रॉ किया हुआ मिटाना चाहते हैं तो डिलीट के बटन पर क्लिक करें। यहाँ पर सेटिंग्स है और यहाँ पर एग्जिट का बटन है, एग्जिट के बटन पर क्लिक करना है और ये एप्लीकेशन एग्जिट हो जाएगी और आप अपना काम करते रहें। आई होप गाइस ये वीडियो पसंद आया होगा, so please like comment and share. Okay bye, see you.